Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले सेलो के बारे में। सेलो ये शेयर को मैंने ट्रेडिंग पर्पज़ से लिया है, ट्रेडिंग भी करूँगा इसमें। अगर मुझे इसको में से कुछ स्टॉक होल्ड करना है लॉन्ग टर्म के लिए तो वो भी होल्ड करूँगा। तो सारी चीज़ें अपडेट मैं आपको दे दूँगा आगे जो भी इसके साथ मैं करने वाला हूँ, ठीक है। तो फ़िलहाल ये स्टॉक को मैंने ट्रेडिंग पर्पज़ से ही लिया हुआ है और ये मार्केट में रिसेंटली नया नया शेयर आया हुआ है आईपीओ के थ्रू। तो फ़िलहाल ये स्टॉक में तो मैंने अप्लाई किया हुआ नहीं था, फिर भी अभी मुझे ये स्टॉक लग रहा है कि ये स्टॉक मेरे portfolio में होना चाहिए, ठीक है। और ट्रेडिंग भी इसमें करना है मुझे। और ये स्टॉक कैसा है फंडामेंटली ये सारी चीज़ें भी मैं आपको बताने वाला हूँ और इसका बिजनेस कैसा है सब कुछ हम जानने वाले हैं। तो वीडियो एंड तक देखो और वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना। तो यहाँ पर ये वेबसाइट मैंने ओपन करके रखा है, यहाँ पर आप देख सकते हो ये सारे प्रोडक्ट यहाँ पर आपको नज़र आएंगे। इसके वेबसाइट पे ये सारे प्रोडक्ट यानी किचन के किचन वेयर है और ये ड्रिंक वेयर है, डिनर वेयर है, लंच बॉक्सेस है और ये कैसरोल्स है, जार से एंड कंटेनर से, बेकवेयर है, किचन अप्लायंस है, कुकवेयर है और क्लीनिंग सप्लाईज। तो ये सारे इस टाइप के इनके प्रोडक्ट्स है। यहाँ पर देख सकते हो ये ड्रिंक वेयर में इनके सेलो की बॉटल्स और ये डाइन के अंदर, डिनर के अंदर ये और बैग के अंदर ये सारी चीज़ें, बाउल्स और ये सारी चीज़ें ये कंपनी के प्रोडक्ट है। और जार देख सकते हो, कप्स, जार ये। तो यहाँ पर ये सारे प्रोडक्ट है। ये बॉटल्स देख सकते हो इनकी और इनके बेस्ट सेलर्स देख सकते हो कौन से कौन से, इनके प्राइजेस यहाँ पर आपको नज़र आएंगे। कैटेगरी के थ्रू भी यहाँ पर आप बाइंग सेलिंग बाई कर सकते हो, सेलिंग नहीं, बाई कर सकते हो, ख़रीद सकते हो। इनके वेबसाइट पे भी मिल जाएगा या फिर आपको जो ई कॉमर्स साइट्स है वहाँ पर भी इनके प्रोडक्ट मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये इनके प्रोडक्ट है और ये इनका बिज़नेस यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, ये कंपनी करती क्या है, बिज़नेस क्या कैसा है इसका, ठीक है। तो यानी फंडामेंटल देख लेते हैं। तो फंडामेंटल में आपको नज़र आएगा, देखो शेयर का प्राइस सेवन एट सेवन का है, ठीक है। और सोलह हज़ार सात सौ करोड़ की मार्केट कैपिटल है, सेवन फोर्टी नाइन का लो रह चुका है, तो अभी लो के आसपास ही आपको मिल रहा है, ठीक है। एट थर्टी सेवन का ये हाई जाके आया है, तो ज़्यादा कुछ गिरावट इसमें है नहीं। और स्टॉक का भी ठीक ठाक है, सिक्सटी टू का है। आर ओ सी काफ़ी अच्छा है, आर ओ ई उससे भी ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। वन ट्वेंटी फाइव पर प्रतिशत का और पाँच रुपये का फेस वैल्यू है इसमें।
एक साल के अंदर देख सकते हो, ये जस्ट छः नवंबर 2023 को इसका आईपीओ आया, आता है, तो एक साल कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद ये स्टॉक देखो काफ़ी बढ़ा भी फिर गिरा, तो जिस तरीके से इसके परफॉर्मेंस है देख सकते हो आप, ठीक है। तो तीन साल पाँच साल में भी कुछ आपको नज़र नहीं आएगा, क्योंकि ये दस नवंबर से इसका डेटा आपको यहाँ पर नज़र आएगा, ठीक है। और अगर हम पॉजिटिव नेगेटिव चीज़ें इसमें देखेंगे तो इसमें पॉजिटिव सिर्फ इसका रिड्यूस रिड्यूस डेट कर रही है, ये सबसे अच्छी बात है। और हेल्दी डिविडेंड है, लगभग डिविडेंड पे आउट भी अच्छा है कंपनी का, ये एक चीज़ अच्छी है। और नेगेटिव चीज़ें इसका इंटरेस्ट कॉस्ट को लेके है और इसके डेटर्स डेज को लेके है, वर्किंग कैपिटल को लेके इसका नेगेटिव पॉइंट है कि वर्किंग कैपिटल इंक्रीज़ हो रहा है इसका, तो ये एक चीज़ ख़राब है, ये दो चीज़ ख़राब है इसके अंदर। और अगर हम इसकी कंपैरिजन देखेंगे ट्रेडिंग के अंदर हो रहा है, जिसमें इसका अदानी के साथ कंपैरिजन हो रहा है, अदानी और सेलो सेकंड नंबर पे आ रही है इसके मार्केट कैप की वजह से। और उसके बाद है होनासा कंज्यूमर, फिर रेडिंगटन है, एजिस लॉजिस्टिक है, एमएमटीसी है और पीडीएस है। ये ट्रेडिंग के अंदर आती है। और क्वार्टरली रिजल्ट्स देखेंगे तो देखो जून 2022 से इसके रिजल्ट्स यहाँ पर शो कर रहा है, जिसमें 433 का यहाँ पर सेल्स जून 2022 में था, 472 का यहाँ पर जून 2023 में, और सितंबर में 489 करोड़ का कंपनी ने सेल किया है। और नेट प्रॉफिट देखेंगे 66 करोड़ का, 83 करोड़ का और 87। तो प्रॉफिट भी कर रही है कंपनी अच्छा, और सेल्स में भी थोड़ा बहुत ग्रोथ देखने मिल रहा है। प्रॉफिट एंड लॉस देखेंगे तो देखो 1000 करोड़ का कंपनी 2021 में सेल्स करती थी, 1300 का, 1350 करोड़ का कंपनी 2022 में सेल करने लगी और अभी 1700-1800 करोड़ का 2023 में। तो सेल्स लगातार बढ़ते जा रहे हैं। और प्रॉफिट देखेंगे तो देखो 166 करोड़, फिर 220 करोड़, फिर 285, प्रॉफिट भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं, तो ये भी चीज़ अच्छी है। और फिलहाल अभी आपको ये स्टॉक का सीएजीआर नहीं नज़र आएगा, क्योंकि कंपनी को लगभग एक साल भी कंप्लीट नहीं हुआ है। बैलेंस शीट देखेंगे तो देखो बैलेंस शीट में आपको नज़र आएगा कंपनी का रिजर्व, रिजर्व में कंपनी के पास 880 करोड़ है, लेकिन लोन कितना है 322 करोड़। तो लोन थोड़ा कम करती हुई आ रही है कब से, तो 2022 के बाद यहाँ पर देखो 2023 में कम हुआ थोड़ा लोन, और अभी भी थोड़ा लोन कम हो रहा है, बोरोविंग कम हो रही है, थोड़ा थोड़ा करके कम कर रही है। और यहाँ पर बाकी शेयर होल्डिंग पैटर्न तो दिखा रहा है फिर भी। सेवेंटी एट प्रतिशत तो फॉरेन के प्रमोटर के पास है और फॉरेन के इन्वेस्टर के पास लगभग पौने तीन प्रतिशत है। डी के पास काफ़ी अच्छा होल्डिंग है, लगभग ग्यारह सवा ग्यारह, साढ़े ग्यारह के आसपास प्रतिशत डी एस यानी इंडिया के बड़े इन्वेस्टर के पास है और पब्लिक के पास लगभग साढ़े सात, पौने आठ प्रतिशत तक तो पब्लिक ने होल्डिंग रखी है, ठीक है। तो देखो सबने इसमें इन्वेस्ट किया है, कंपनी अच्छी है करके, सेलो अच्छा ब्रांड है इसलिए, और लोगों को ब्रांडेड कंपनीज़ में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो देखो इसमें इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में ही कहा कि इसमें मैं लॉन्ग में भी कुछ स्टॉक रख सकता हूँ या ट्रेडिंग करना है तो ट्रेडिंग करके भी, लेकिन इसको लिया था ट्रेडिंग पर्पज़ से। अगर मुझे और स्टॉक कुछ रखने हैं कुछ रखूँगा और बाकी का मैं प्रॉफिट लेके इसमें से निकल सकता हूँ। तो जो भी रहेगा अपडेट मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हो, सब कुछ फ्री है, नॉलेज फ्री में ही दे रहा हूँ, ठीक है, और फिर फ्री में ही रहने वाला है हमेशा के लिए। और जो भी मेरा ट्रेडिंग एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, इन्वेस्टमेंट एक्सपीरियंस है वो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो चैनल से भी जुड़ सकते हो, चैनल वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.